दोस्तों आईपीएल 2024 में आज के दिन टोटल दो मैच खेले गए थे, जहां पे पहला मैच कोलकाता नाइट राइडर्स और लखनऊ सुपर जायंट के बीच में खेला गया था। वहीं दूसरा मैच मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स की टीम के बीच में खेला गया था। और इन दोनों मैचों के खत्म होने के बाद आईपीएल 2024 के पॉइंट टेबल में काफ़ी बड़ा बदलाव देखने को मिला। तो आज के इस वीडियो में हम आपको आईपीएल 2024 का नया पॉइंट टेबल बताएंगे और हम आपको ये भी बताएंगे कि किस टीम को प्लेऑफ में जाने के लिए कितना मैच जीतना पड़ेगा, पर्पल कैप ऑरेंज कैप किस प्लेयर के पास है। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप लोग आईपीएल के किसी भी मैच का 100% एक्यूरेसी के साथ टॉस और मैच दोनों चीज़ों का प्रेडिक्शन जानना चाहते हैं तो टोनी भाई के साथ कांटेक्ट करें। उनका सभी डिटेल्स आप लोगों को इस वीडियो के कमेंट में और आपके स्क्रीन के ऊपर दिख पा रहा होगा। इनका प्रेडिक्शन सबसे कमाल का है, पूरे आईपीएल में 100% एक्यूरेट इनका प्रेडिक्शन जा रहा है, तो एक बार इनके साथ कॉन्टैक्ट करें। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आईपीएल 2024 का नया पॉइंट टेबल बता देते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि आईपीएल 2024 में आज का पहला सुपरहिट महामुकाबला खेला गया था कोलकाता नाइट राइडर्स और लखनऊ सुपर जायंट के बीच में, लेकिन कोलकाता की टीम ने एक तरफा अंदाज में लखनऊ सुपर जायंट को हरा दिया। वहीं दूसरा मैच मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स की टीम के बीच में पूरी तरीके से खत्म हो चुका है और दोनों मैचों के खत्म होते ही आईपीएल का पॉइंट टेबल पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। तो आइए बात करते हैं आईपीएल के नए पॉइंट टेबल के बारे में। तो पॉइंट टेबल में दसवें पायदान यानी कि सबसे बॉटम पे जो टीम है वो है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की, और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल 6 मैच खेले, जहां पे आरसीबी टीम को सिर्फ और सिर्फ एक मैच में ही जीत मिला और 5 मैचों में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम को करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा। तो अभी आरसीबी की टीम टोटल 6 में से सिर्फ एक मैच जीतने और 5 मैच हारने के चलते दो अंकों के साथ पॉइंट टेबल में सबसे नीचे यानी कि बॉटम पे मौजूद है और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम का नेट रन रेट माइनस एक दशमलव एक दो चार है। और यहां पर से आरसीबी को अगर प्लेऑफ का टिकट चाहिए तो इनको बचे हुए 8 में से कम से कम 7 मैच जीतना पड़ेगा और ये टीम अपना अगला मैच मजबूत सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ 15 अप्रैल को शाम साढ़े सात बजे खेलेगी और इस मैच में आरसीबी का जीतना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। इसके बाद पॉइंट टेबल में नौवें पायदान पे है ऋषभ पंत की टीम यानी कि दिल्ली कैपिटल्स और दिल्ली कैपिटल्स ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल छः मैच खेले, जहां पे दो मैचों में दिल्ली कैपिटल्स की टीम को बहुत बढ़िया जीत मिला, लेकिन चार मैच में दिल्ली कैपिटल्स की टीम को करारी शिकस्त झेलना पड़ा। तो अभी दिल्ली कैपिटल्स की टीम टोटल छः में से दो मैच जीतने और चार मैच हारने के चलते चार अंकों के साथ पॉइंट टेबल में नौवें पायदान पे है और दिल्ली कैपिटल्स का नेट रन रेट माइनस जीरो दशमलव नौ सात पाँच है और डीसी की टीम को यहां पर से प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए आठ में से कम से कम छः और मैच जीतना पड़ेगा, तभी दिल्ली कैपिटल्स प्लेऑफ में जा पाएगी।
वहीं पॉइंट टेबल में आठवें पायदान पे है आज के मैच में हारने वाली टीम यानी कि मुंबई इंडियंस की टीम और मुंबई इंडियंस ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल छह मैच खेले, जहां पे दो मैचों में मुंबई इंडियंस की टीम को जीत मिला और चार मैच में मुंबई इंडियंस की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो अभी मुंबई इंडियंस की टीम टोटल छह में से दो मैच जीतने और चार मैच हारने के चलते चार अंकों के साथ पॉइंट टेबल में आठवें पायदान पे है और मुंबई इंडियंस का नेट रन रेट माइनस जीरो दशमलव दो दो जीरो है। और आज वाले मैच में मुंबई की टीम को मुंबई में ही चेन्नई सुपर किंग्स ने हरा दिया। तो अभी यहां पर से मुंबई को प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए आठ में से कम से कम छह मैच जीतना पड़ेगा। तो मुंबई के लिए आने वाला सफर काफी ज्यादा डिफिकल्ट साबित हो सकता है।
वहीं
वहीं पॉइंट टेबल में अगले पायदान पे है पंजाब किंग्स की टीम और पंजाब किंग्स ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल छह मैच खेले, जहां पे सिर्फ और सिर्फ दो मैचों में ही पंजाब किंग्स को जीत मिला और बाद बाकी चार मैचों में पंजाब किंग्स की टीम को करारी शिकस्त झेलना पड़ा। तो अभी पंजाब किंग्स की टीम टोटल छह में से दो मैच जीतने और चार मैच हारने के चलते चार अंकों के साथ पॉइंट टेबल में चार अंक बना चुकी है और पंजाब किंग्स का नेट रन रेट माइनस जीरो दशमलव दो एक आठ है और पंजाब को यहां पर से प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए आठ में से छह मैच जीतना पड़ेगा। वहीं पॉइंट टेबल में अगले पायदान पे है गुजरात टाइटंस की टीम और गुजरात टाइटंस ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल छह मैच खेले, जहां पे तीन मैचों में गुजरात टाइटंस को जीत मिला और तीन मैच में गुजरात टाइटंस की टीम हार गई। तो अभी जीटी छह में से तीन मैच जीतने तीन मैच हारने के चलते पॉइंट टेबल में छह अंक बना चुकी है और जीटी का नेट रन रेट माइनस जीरो दशमलव छः तीन सात है और इनको प्लेऑफ में जाने के लिए आठ में से पाँच मैच जीतना पड़ेगा।
इसका।
इसके बाद पॉइंट टेबल में पांचवें पायदान पे है आज के मैच में हारने वाली टीम यानी कि केएल राहुल की कप्तानी वाली लखनऊ सुपर जायंट की टीम और लखनऊ सुपर जायंट ने IPL 2024 में अभी तक टोटल छह मैच खेले, जहां पे तीन मैचों में लखनऊ सुपर जायंट की टीम को जीत मिला और तीन मैच में लखनऊ सुपर जायंट को हार का सामना करना पड़ा। तो अभी लखनऊ सुपर जायंट की टीम टोटल छह में से तीन मैच जीतने और तीन मैच हारने के चलते छह अंकों के साथ पॉइंट टेबल में पांचवें पायदान पे है और लखनऊ सुपर जायंट का नेट रन रेट प्लस जीरो दशमलव जीरो तीन आठ है और एलएसजी को यहां पर से आईपीएल के प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए आठ में से कम से कम पांच मैच जीतना पड़ेगा, तभी लखनऊ सुपर जायंट प्लेऑफ में जा पाएगी और ये टीम अपना पिछला दोनों मैच हार गई।
इसके बाद पॉइंट टेबल में चौथे पायदान पे है पैट कमिंस की कप्तानी वाली यानी कि सनराइजर्स हैदराबाद की टीम और सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल पांच मैच खेले, जहां पे तीन मैचों में सनराइजर्स हैदराबाद की टीम जीत गई और दो मैच में सनराइजर्स हैदराबाद की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो अभी सनराइजर्स हैदराबाद की टीम टोटल पांच में से तीन मैच जीतने और दो मैच हारने के चलते छह अंकों के साथ पॉइंट टेबल में चौथे पायदान पे है और सनराइजर्स हैदराबाद का नेट रन रेट
प्लस जीरो दशमलव तीन चार चार है और यहाँ पर से सनराइजर्स हैदराबाद की टीम को आईपीएल के प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए नौ में से कम से कम पांच मैच जीतना पड़ेगा और ये टीम अपना अगला मैच रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के खिलाफ खेलेगी। तो उस मैच में अगर एसआरएच जीतेगी तो इस टीम के प्लेऑफ में जाने के चांस और भी ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा।
इसके बाद पॉइंट टेबल में तीसरे पायदान पे है आज के मैच की विनर और डिफेंडिंग चैंपियन यानी कि चेन्नई सुपर किंग्स की टीम और चेन्नई सुपर किंग्स ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल छह मैच खेले, जहां पे चार मैचों में चेन्नई सुपर किंग्स की टीम को जीत मिला और सिर्फ दो मैच में सीएसके की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो अभी चेन्नई सुपर किंग्स की टीम टोटल छह में से चार मैच जीतने और सिर्फ दो मैच हारने के चलते आठ अंकों के साथ पॉइंट टेबल में तीसरे पायदान पे है और चेन्नई सुपर किंग्स का नेट रन रेट प्लस जीरो दशमलव आठ जीरो जीरो है और यहां पर से सीएसके को आईपीएल के प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए आठ में से चार और मैच जीतना पड़ेगा। और आज तो चेन्नई ने कमाल कर दिया और मुंबई इंडियंस को उन्हीं के घर में हरा दिया, तो चेन्नई के फैंस और चेन्नई की टीम करेंटली काफी ज्यादा खुश है।
वहीं पॉइंट टेबल में दूसरे पायदान पे है आज के मैच की विनर और श्रेयस अय्यर की कप्तानी वाली यानी कि कलकत्ता नाइट राइडर्स की टीम और कोलकाता नाइट राइडर्स ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल पांच मैच खेले, जहां पे चार मैचों में कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम को जीत मिला और सिर्फ और सिर्फ एक मैच में ही केकेआर की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो अभी कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम टोटल पांच में से चार मैच जीतने और सिर्फ एक मैच हारने के चलते आठ अंकों के साथ पॉइंट टेबल में दूसरे पायदान पे है और कोलकाता नाइट राइडर्स का नेट रन रेट प्लस एक दशमलव छः आठ आठ है और यहां पर से कोलकाता नाइट राइडर्स को प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए नौ में से चार मैच जीतना पड़ेगा। वहीं पॉइंट टेबल में सबसे टॉप यानी कि शिखर पे है आईपीएल इतिहास की पहली चैंपियन
और संजू सैमसन की टीम यानी कि राजस्थान रॉयल्स। और राजस्थान रॉयल्स ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल 6 मैच खेले, जहां पे 5 मैच में इस टीम को जीत मिला और सिर्फ एक मैच में राजस्थान हारी। तो अभी राजस्थान रॉयल्स की टीम टोटल 6 में से 5 मैच जीतने और सिर्फ एक मैच हारने के चलते 10 अंकों के साथ पॉइंट टेबल में सबसे टॉप यानी कि शिखर पे है। और राजस्थान रॉयल्स का नेट रन रेट प्लस 0.767 है और राजस्थान रॉयल्स की टीम को प्लेऑफ में जाने के लिए 8 में से सिर्फ 3 मैच जीतना पड़ेगा, तो राजस्थान के प्लेऑफ में जाने के बहुत ही मजबूत चांस है। तो ये था आईपीएल में आज का नया point table. Purple cap orange cap के बारे में बात करें तो ऑरेंज कैप विराट कोहली के पास है, जो कि 6 मैच में 319 रन बना चुके हैं और पर्पल कैप यहाँ पे बुमराह के पास है, जो कि सबसे ज्यादा विकेट इस सीजन में ले चुके हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आईपीएल मैचों के प्रेडिक्शन के लिए टोनी भाई के साथ कांटेक्ट करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।